Welcome to my channel dear friend. ये जो नोटिफिकेशन आया है railway recruitment cell eastern railway यानी कोलकाता से आया है। लगभग यहाँ पे तीन हज़ार प्लस कुछ पोस्टें यहाँ पे आई हैं। किसके लिए? अप्रेंटिस के लिए। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करें, ये पूरा वीडियो देखिएगा और एक बार ज़रूर नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद ही अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि इसने जो अदर जो वैकेंसी आई थी नॉर्थ रेलवे के, सेंट्रल रेलवे की, उन सब वैकेंसियों से कुछ इसने डिफरेंट अपना रखा है, क्योंकि ये जो इसमें क्राइटेरिया जो इसने बहुत ही ज़्यादा रखा है, ठीक है। तो आप एक बार पूरे कैटेगरिया को पढ़ लीजिएगा तभी फॉर्म को अप्लाई करिएगा, ठीक है। इसने बहुत से ज़्यादा टर्म ऑफ कंडीशन दे रखे हैं और यहाँ ये डेट के पक्के होते हैं, जब इन्होंने कहता है वही वो समय ये कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो भी डेट यहाँ पे दिया है, देखिए नोटिफिकेशन नंबर बात करें तो नोटिफिकेशन नंबर आपका यहाँ पे ये हो जाएगा। अप्रेंटिसशिप के लिए देखिए कोई जॉब नहीं है और कैसे अप्लाई क्या करना सारे चीज़ हम लोग स्टेप टू स्टेप आपको बताएंगे, ठीक है। तो जो पब्लिश ये नोटिफिकेशन डेट पब्लिश हुआ है एक दस दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। फार्म की अप्लाई, अप्लाई आप दस, दस तारीख से मतलब सॉरी चार दस से कर सकते हैं और दस बजे से, और क्लोजिंग डेट आपका दिया तीन ग्यारह तीन नवंबर से, तीन नवंबर के डेट क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। और अट्ठारह तारीख यानी अट्ठारह नवंबर का इसने मेरिट लिस्ट ये लोग सिलेक्टेड कैंडिडेट का निकाल देंगे, ठीक है। तो ये समझिए कि ये जो एकदम बहुत तेज़ी से प्रोसेस ये कर रहे हैं और ये सबसे अलग है, कुछ अलग है ये, ठीक है। तो देखिए अप्रेंटिस तो वही चीज़ है, लेकिन ना टर्म और कंडीशन बहुत ज़्यादा दे रखे हैं। हावड़ा के लिए कई जगह से यहाँ से पोस्टें निकले हुई हैं, ठीक है। तो बात करें तो apprenticeship act 92 और रूल नाइन नाइनटीन सिक्सटी वन के, के तहत इन्होंने निकाला हुआ है और इसी के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पे अप्रेंटिस कराई जाएगी। अप्रेंटिस आपका एक साल का यहाँ पे ट्रेनिंग दिया जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे हावड़ा के लिए जो भी यहाँ पे टोटल सीटें छः सौ उनसठ दिए गए हैं और इसमें कई बहुत जितने भी कैटेगरी है सबके लिए अलग अलग दे रखा है। देखिए यहाँ पे फीटर, ये फीटर के हैं जो यहाँ पे, पे टोटल यहाँ पे इन्होंने दे रखा है दो सौ, दो सौ इक्यासी सीट दे रखा है। इसी तरह सबके लिए यहाँ पे अलग अलग इन्होंने दे रखा है, ठीक है। और अलग अलग जो कम्युनिटी उनके लिए भी यहाँ पे इन्होंने क्या क्या रखा है, अलग अलग सीटें को बांट रखा है, ठीक है। ये हावड़ा के डिवीजन के लिए छः सौ उनसठ है। इसी तरह सालदा का, सैलदा का है लगभग ग्यारह सौ तेईस सीटें हैं, ठीक। असनोल का है आपका, आसनसोल का है लगभग एक सौ इकसठ सीट है, एक सौ सड़सठ सीट है सॉरी। मालदा का यहाँ डिवीज़न का लगभग तिरालीस सीट है और कंचापारन का आपका लगभग एक सौ नब्बे सीट है और लिलुहा का आपका पचासी सीट है। जमालपुर का यहाँ पे छः सौ अठहत्तर सीट, लगभग टोटल यहाँ पे तीन हज़ार प्लस आपकी यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आई हुई हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे सभी के लिए अलग अलग कैटेगरी इन्होंने दे रखा है। देखिए इनके लिए रिजर्व कैटेगरी भी दे रखा है जो अलग है, जैसे ई एस डब्ल्यू है, अनरिजर्व है, ओ बी सी है। और इन्होंने ओ बी सी के लिए और ई एस डब्ल्यू के लिए अलग से रखा है कि भाई आपको इतना पुराना आपका ओ बी सी का सर्टिफिकेट रहेगा तभी चलेगा, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। एलिजिबल कैंडिडेट के बारे में बात करें तो एज आपने इन्होंने दे रखा मिनिमम पंद्रह साल और अधिकतम इन्होंने दे रखा है ट्वेंटी फोर ईयर, ठीक है, ट्वेंटी फोर ईयर और ये आपके जर्नल के लिए होता है, ठीक है, ट्वेंटी फोर अधिकतम। ओ ओबीसी के लिए यहाँ पे प्लस में एक्स्ट्रा थ्री ईयर्स होता है और एससी कैंडिडेट को प्लस में पाँच ईयर्स होता है, ठीक है। एज रिलैक्सेशन यहाँ पे हो गया। उसके बाद पीडब्ल्यूडी के बोलें तो अगर वो ओबीसी का है तो दस साल अलग से मिलेगा, प्लस तीन साल उसका कम्युनिटी का मिलेगा, यानी ओबीसी है तो। अगर एससी है तो दस साल आपका उसका पीडब्ल्यू का मिलता है फिजिकल हैंडीकेप वाला, और पाँच साल आप इसको एक्स्ट्रा मिलता है उसके उसके ओ एस सी एस टी पे, ठीक है, यानी पंद्रह साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा जो पी एच कैंडिडेट है, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन उन्होंने दे दिया है कि हाई स्कूल में आपको कम से कम दस में दस में लगभग पचास परसेंट आपका होना चाहिए, अनिवार्य दिया है। आप S C S C V T या N C V T N C V T से I T I पास होने चाहिए। अगर आपके पास एट्थ का क्वालिफिकेशन एट्थ एट्थ का है तभी आप इस यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। प्लस लेकिन आपका ITI होना चाहिए, ठीक है। जनरली जो भी ITI इस समय हो रहे हैं हाई स्कूल से हो रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने जो भी ट्रेड दिया है हम देख लिए, वेल्डर का दे दिया, सीट मेटल का दे दिया, लाइनमैन, वायरमैन, कारपेंटर और पेंटर। देखिए जो ये कारपेंटर और पेंटर के हैं ये ज़्यादातर डिफेंस और रेलवे में ही इन लोगों का मांग ज़्यादा होता है, और सीट मेटल का तो ज़्यादा डिफेंस में होता है, जैसे नेवी ओवी के शिप में। मेडिकल फिटनेस की बात करें तो मेडिकल फिटनेस आपको यहाँ पे कुछ करना नहीं है, आपको जो भी रूल याद है उन्नीस सौ इकसठ और उन्नीस सौ बानवे के तहत यहाँ पे आपको अपने जिला स्तर से क्या करना है, एक मेडिकल सर्टिफिकेट बनाना है, बनवा के उनका उस हॉस्पिटल से आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के जब आपका डीवी यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वहाँ पे लेके जाना है, ठीक है। बहुत आसान से मेडिकल सर्टिफिकेट दिया है, जनरली एकदम लो लोएस्ट कैटेगरी दिया। अब का दिया रिजर्वेशन, तो रिजर्वेशन जो है सभी कैंडिडेट को, को दिया जाएगा जो उसके एलिजिबल है, यानी S C S T O B C E S W P P W D, इन सभी को आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन, एज रिलैक्सेशन और उनके कैटेगरी में फाइट करने पे इन्हें रिलैक्सेशन मिलेगा, ठीक है। समझ लीजिए ओबीसी का भी और सभी के लिए यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, ठीक है। अगर एक्स सर्विसमैन का और सर्विस जवान का या किसी सर्विस ऑफिसर का कोई बच्चा है, लड़का लड़की है, तो उसको भी यहाँ पे रिजर्वेशन यानी छूट मिलेगा, ठीक है। अब रह गई बात तो ये देखिए यहाँ पे दे दिया जिसके पास जैसे जो जो लोग फिजिकल कैंडिडेट हैं उनको क्या क्या दिक्कत हो, मान लीजिए जैसे फीटर फीटर से वो लड़का है तो उसको low limb damage from वन साइड कैन ज्वाइन, तो मतलब जो वन साइड प्रॉब्लम है तो वो यहाँ पे ज्वाइन कर सकता है। सभी के लिए इन्होंने अलग अलग दे दिया, ठीक है। इलेक्ट्रीशियन के लिए भी वही दे दिया। तो ऐसे देखिए जो भी आप हैं तो एक बार पीडीएफ को पढ़ लीजिएगा तभी इसे ऑनलाइन कीजिएगा, ठीक है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो मोड आपकी सिलेक्शन हाई स्कूल के मेरिट पे बनाया जाएगा, ठीक है। हाई स्कूल के मेरिट पे यहाँ पे आपकी बनेगी आपकी मेरिट। अब प्लस ये भी ध्यान रखिएगा, अगर दो लोगों का अगर मेरिट समान रहेगा तो जो एज में बड़ा होगा उसको ये ये अप्रेंटिस प्रिफरेड की जाएंगी, ठीक है। फिर उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस इसके इन्होंने हंड्रेड रुपीज़ रखा है ओबीसी और अनरिजर्व वालों के लिए, और सबों के लिए यहाँ पे नहीं है। S C S T P W D के लिए यहाँ पे कोई फीस नहीं है, और जो भी लेडीज़ कैंडिडेट है उन्हें कोई फीस नहीं दिया जाए। How to apply की बात करें तो आप अच्छे से आप लोग तैयार कर लीजिएगा अपना हर एक डॉक्यूमेंट, उसके बाद इसको अप्लाई करिएगा। किस पे आपको अप्लाई करना है, W W W W R R C E R R dot com पे आपको अप्लाई करना है, ठीक है, याद रखिएगा। अब है आइटम टू अपलोड, तो आइटम आपको देखिए यहाँ पे एक सिग्नेचर अपलोड करना है आपका, स्कैनेड फोटो अपलोड करना है। अब फोटो आपका तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, तीन महीने से आपका फोटो पुराना नहीं होना चाहिए। प्लस आपके पास दस कॉपी अलग से फ़ोटो का चाहिए। और ये कॉपियाँ कहाँ यूज होंगी, जब आपका डीवी डीवी एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय दस कॉपी आपसे इन्होंने मांगेंगे। ये सब देखिए पहले ही इन्होंने कह दिया। साथ में यह ध्यान रखिएगा जो भी आप सिग्नेचर करेंगे अपने नाम का कैपिटल लेटर में नहीं करेंगे, इन्होंने नीचे मेंशन रखा है, ठीक है। और आपको एक आपका क्या लेफ्ट हैंड लेफ्ट का थंब लगाना है, ठीक है, लेफ्ट हैंड का थंब लगाना है और उसे भी अपलोड करना है इनके वेबसाइट पे, ठीक है, फोटो सिग्नेचर और थंब। उसके बाद सर्टिफिकेट में आपको सर्टिफिकेट आठवां दसवां का मार्कशीट लगाएंगे, एज प्रूफ में सर्टिफिकेट वो भी लगाएंगे या दस का मार्कशीट तभी चलेगा। ITI certificate NCVT SCVT लगाएंगे। फिर अगर ओबीसी एससी एसटी हैं तो आप इस अपना कम्युनिटी सर्टिफिकेट भी अपलोड करेंगे। प्लस आपका एक ईयर से पुराना नहीं होना चाहिए, यही मस्ट बहुत ज़रूरी है, एक ईयर से पुराना नहीं होना चाहिए, ठीक है। पीडब्ल्यू वाले भी अपना करेंगे जो भी हैं। उसके बाद एप्लीकेशन जो आप भरेंगे उसको आपको दो उसका प्रिंट आउट रख रख लीजिएगा, ठीक है। सबमिट होने के बाद दो प्रिंट आउट आप लोग निकाल के रख लीजिएगा, ठीक है, जो डीवी के समय एक काम आएगा। उसके बाद यह है अदर इम्पोर्टेंट कंडीशन, तो जो भी आप इसका कंडीशन है इसको भाई फॉलो आप नहीं करेंगे तो आपके फार्म को ये लोग रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। रिजेक्ट करने का इन्होंने तरीका भी दे दिया कि क्या क्या आप करके देंगे तो रिजेक्ट हम करेंगे। तो इन्होंने कहा है कि अगर सिग्नेचर आप कैपिटल लेटर में करेंगे तभी आपको फार्म क्या किया जाएगा, रिजेक्ट किया जाएगा। थंब इम्प्रेशन रेशन सिग्नेचर में एप्लीकेशन पर यानी सही जगह पे अगर सिग्नेचर और अंगूठे का निशान अगर नहीं आप लगाएंगे अपलोड करेंगे तब भी आपका फार्म रिजेक्ट। फिर कहा इन्होंने, अगर अपना फ़ोटो नहीं अपलोड करेंगे किसी का तभी आपका फार्म रिजेक्ट। अगर आपका सर्टिफिकेट एक ओबीसी या एस सी एस टी का सर्टिफिकेट एक साल से पुराना है तभी आपके फार्म को क्या किया जाएगा, रिजेक्ट किया जाएगा। अगर आप पेमेंट नहीं किए रहेंगे तब भी आपका फार्म को क्या किया जाएगा, रिजेक्ट किया जाएगा। और अनकम्प्लीट फार्म यानी डेट ऑफ बर्थ कोई भी चीज़ गलत करेंगे तभी आपका फार्म को कर, क्या करें हम, रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है। और ऊपर से ये कह रहे हैं अगर ये जो ये इनके ऊपर इन्होंने टर्म कंडीशन लगा रखा है कि हम जिसका और किसी का फार्म अब, अब ये इनके हाथ में है कि सीट को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, फार्म को रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, बिना कुछ कारण दिए, ठीक है। मेरिट लिस्ट जो भी चीज़ है ये इन्होंने कहा है कि जो भी ये वैकेंसीज की जाएंगी अप्रेंटिस की, मेरिट बेसिस हैं, इसका कोई उचित नहीं, ऐसा इधर उधर से आप लोग नहीं से मतलब जुगाड़ जुगाड़ लगा के अप्लाई करने के चक्कर में मत रहिएगा। यानी कहने का मतलब ये है कि मतलब कहीं किसी को पैसा दे के आप लोग अप्रेंटिस करने के चक्कर में मत पड़िएगा, जो भी होगा इसी के थ्रू होगा, मेरिट बेसिस होगा, ठीक है। पारदर्शिता के साथ वैकेंसी की जाएंगी, इन्होंने साफ कर दिया है। तो मुझे आशा करता हूँ आपको अच्छे से ये समझ में आ गई है। फिर हम हाजिर होंगे किसी नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ, ठीक है। अगर जो भी ये वीडियो है अगर आपको अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो आप ज़रूर अपने फ्रेंड सर्किल में भेजिए और उन्हें भी बताएं, ठीक है। आज इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care, bye bye.